विपत्ती के समय स्त्री धैर्य के साथ मुश्किलों का सामना करती है. ऐसी स्त्रियों के पती काफी भागयशाली माने जाते हैं. धैर्य सुखी जीवन का सबसे बड़ा आधार होता है. इसके कारण बड़ी सी बड़ी मुश्किलें आसानी से पार हो जाती है. चानक्य नीती के अनुसार जो स्त्री धर्म के रास्ते पर चलती है उसके पती का जीवन सुखमय होता है भगवान पर विश्वास रखने वाली स्त्री के घर में भगवान वास करते हैं उनके घर में हमेशा खुशाली बने रहती है और दिक्कते कोसों दूर रहती है जो स्त्री उग्रस्वभाव की नहो कर शांत और सौमे होती हैं, वह अधिक गुस्सा नहीं करती हैं। ऐसी स्त्रीयों के घर में कभी कलाय नहीं होता है, क्रोध करने वाली स्त्रीयों को पच्चताना पड़ता है, इससे इंसान का घर तक तबाह हो सकता। जिस स्त्री में संतोष की भावना होती है, या जो थोड़े में ही संतुष्ट कर लेती हैं, जिस स्त्री की इच्चाएं अधिक नहीं होती हैं, ऐसी महिलाओं का वैवाहिक जीवन सुखमय रहता है, दामपत्य जीवन में कभी खटास नहीं आती है। जब पती के पास धन न हो, मान सम्मान न हो, वह मुसीब्तों से घिरा हो और तब भी पत्नी उसका साथ दे। ऐसी पत्नी का बहुत सम्मान करना चाहिए, ऐसी पत्नी बहुत नसीब वाले लोगों को मिलती है।